हेलो एवरिवन वेलकम टुदी क्लास आप सभी का इस क्लास में स्वागत है हमारे क्लास शुरू करने से पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ क्या आप वाखे में सौफ्टेर इंजिनियर बनना चाहते हो क्या आपका ड्रीम है कि सौफ्टेर कंपनी में आप जो ह परवत नहीं है ठीक है तो आपको लिटिल बिट प्रोग्राम आती है या फिर आपको प्रोग्रामिंग नालेश निल है आपका क्वालिफिकेशन या तो अंडर यूज है यानि कि आपका डिग्री कंपेट अभी हुआ नहीं है या फिर आपका क्वालिफिकेशन यूज है या आपका जो qualification है, graduation आपका complete हो चुका है, चाहे वो BAC है, BAC है, BBA, BGC, BTEK हो या फिर कुछ और हो, या फिर आपका master degree हो चुका है, फिर भी आपको coding थोड़ी बोट आती है, या फिर नहीं भी आती है, so you do not worry about that, तो आपको जो है, हमारा ये जो course हम आपको offer कर रहे ही, तो complete core python programming आपको जो है, हिंदी language में मिलेगा, अब ये जो complete session है, जिसको हम कहते ही, इट से core python programming या फिर functional python programming, जिनके तरू आप जो है, अपना coding का जो standards है, आप high level पे लेके जा सकते हैं, ठीक है, तो हमारा ये जो course session है, 25 plus hours का course session है, so आपको जो है, बिल्कुली कम rate में मिल रहा है आपको, तो इसके अंदर हम जो है, HD audio, HD video, HD presentations, और बहुत कुछ ज्यादा महनत करने के बाद आपको एक course session बनाए हुए है, तो before going to say anything about that, first of all, myself, I am Sadak, the professional programmer, software engineer, corporate trainer, digital marketer, and motivational speaker, तो right now, अब तक जितने भी हमें ये 14 years का जो journey रहा है, 14 years को जो experience रहे, वो किसी और के लिए हम work करे थे, right now, from this onwards, we are going to work, हमारा जो work रहेगा, वो अपने लिए रहेगा, तो आपके बाद से जितने भी courses आएंगे, वो हमारे ही रहेंगे, और आप जो है, मैं आपको ये 14 years journey में, some thousands of students को हम teach कर चुके ही, right, तो आप जो है, हमारा ये जो complete course session है, आपको 25 hours का video session मिलेगा, और इसके अंदर जो हम syllabus deal करने वाले ही, वो जो है, so this is nothing but our syllabus, ठीक है, जैसा कि आप देख सकते हैं, इंदर से here we have the language fundamentals, इसके अंदर जैसा कि python कौन बनाया है, किस लिए बनाया है, किदर पे बनाया है, python नाम क्यों रखा गया है, right, और python के features का है, python के limitations का है, और python के flavors का है, python के versions का है, कौन से year में बनाया था, आप जो है उन वर्षन को किस तरह से बलाएंगे, तो these are the different types of language fundamentals, we are going to discuss in our first class, हमारा जो course का जो first class रहेगा, ये language fundamentals रहेगा, ठीक है, और इसके बाद जो हम discuss करे ही, that is what, how to learn python programming, चाहाँ आप python programming ले लो, या फिर c programming ले ले लो, c++ ले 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 ले, पी हेश्पी ले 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 ले, या फिर world wide का किसी भी तरह का programming language अगर आप सीखना चाहते ही, तो आप किस तरह से सीखेंगे, this is what, it's a blueprint we have, ठीक है, तो हम जो है, हमारा जो concept, इदर how to learn python programming में, हम जो लखें, comparison between english language और python language बलके, और उसमें completely आपको theory, और practical complete आपको बता चुके ही, right now, इसके बात जो है, आपको next session में मिलेगा, आपको that is what, it's a installation of python software, जी हाँ, अब अगर download python, अगर आप google में search करेंगे, तो आपको बहुत सारे links मिल जाएंगे, बहुत सारे websites मिल जाएंगे, तो आप उन website में से, कौन सार आपको download करना होगा, तो these are the things we are going to discuss in that, और इसके साथ आप जो है, प्रोग्रामिंग लेंग्वेज अगर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं, तो here, we have the concept called, it's a path setting, that is nothing but, आप जो है, आपका प्रोग्रामिंग के अंदर आप path को किस तरह से set करेंगे, ये एक automatically set कर सकते हैं, और इसी तरह से manually set कर सकते हैं, दोनों के बारे में हम इस class के अंदर आप से discuss कर चुके हैं, तो right now, here, we have one more concept, that is nothing but, it's a data type, जैसा के worldwide का कौन सा भी programming language आप ले सकते हैं, तो उन programming language में, आपको ये जो concept रहेगा, that is what, it's a data type, आपको common से मिल जाएगा, ठीक है, जैसा के अगर आप cc++ java, यूस करते हैं, तो आपको data types मिलेंगे, तो अब ये data type होता क्या है, आपको data type इस्तिमाल करने की क्या जरुरत है, अब ये concept types के data types, आपके programming language के अंदर मौजूद है, जैसा के python के अंदर, तो these are the things which are discuss है, अब ये हम इसके अंदर, वो complete python programming के data types के बारे में, completely discuss कर चुके हैं, ठीक है, आपको करना क्या होगा, जैसा के हमारे पास session 1 से लेकर, session 36 तक है, जैसा के आप ये 1 to 36 sessions देखते हैं, तो आपको ये topic clear हो जाएगा, आपको core python programming आपको समझ में आ जाएगा, advanced python programming है, और इसी तरह से here we have, that is what it says, python GUI, तो अगर आपे तीनों programming language सीखते हीं, तो that is what, आप जो है, एक successful programmer हो, या फिर एक software engineer हो, तो हमारा जो first step रहा है, आप जो हमारे जो website के अंदर, आपको फिलवक्त के लिए core python programming ही मिलेगा, क्यों, आप जो advanced python programming के ओपर, हमारी जो team है, वो work out कर रही है, यह भी आपको advanced python programming भी बहुत जल्दी आपको मिल जाएगा, ठीक है, no problem, अब यह data types के बात जो हम discuss करने वाले हैं, that is what, it says type casting, ठीक है, अब यह type casting होता है, या फिर इस ते type conversion, तो यह type casting हर एक programming language में मिलेगा, आपको जैसे के C में मिलेगा, C++ और Java और इसी तरह से python, type casting जो है, it is the process of converting the data, एक data को दूसरे data में convert करने के लिए, आप जो है type casting का इस्तिमाल करेंगे, और वो किस तरह से करेंगे, और इसके अंदर क्या-क्या topics हैं, जैसे के हम अलड़ी इदर mention कर चुके हैं, इस आर दा, जैसे के int function लेकर, of float function और इस तरह से, बहुत सारे functions लेकर हम type casting को discuss कर चुके हैं, ठीक है, और इसके बाद जो हम discuss करेंगे, that is what, it is a mutability as well as immutability, what does it mean here, mutability और immutability, तो अब यह mutability और immutability क्या है, और इसके कितने, कौन से कौन से data types mutable में आते हैं, और कौन से data types जो है immutable है, इसके बारे में हम आपको complete discussion दे चुके हैं, ठीक है, अब यह जो topic आपके पास है, that is what, it is a operators, operators जो है, आपको बहुत आसान रहेगा, जैसे कि आप C के अंदर, आप जान चुके होंगे, या फिर आपके graduation के अंदर, या फिर post graduation के अंदर, आपको यह topic जो है, commonly आपको यह मिलता ही रहा है, that is what operators, arithmetic operators, relational operators, logical operators, bitwise operators, और इस तरह से मारे पास, जो है, बहुत सारे operators है, python के अंदर, तो यह completely हम इसके बारे में, आपको operators के concept, आपको discuss कर चुके ही, तो here, आप बहुत सारे people, जो है, बहुत सारे students, जो है, यह topic को neglect करते हैं, operators topic को neglect कर देते हैं, तो इसलिए वो जो है, उनके interviews के अंदर fail हो जाते हैं, तो हमारा एक suggestion है, हमारे जो sessions को, complete session मिलेगा, Hindi language में मिलेगा, for better understanding, आपको अच्छे तरह के समझ में आने के लिए, here we have to repeat twice to thrice, याईनकि 2 से 3 मरतबा आपको हम repeat कर चुके हैं, तो अगर कोई अच्छे point दिखते हैं, तो इसको हम 2 मरतबा repeat करते हैं, या फिर कभी-कभी 3 मरतबा भी, हमारे course session के अंदर repeat करते हैं, ठीक है, और इसी तरह से हमारे जो course session है, इसके अंदर हम complete theory और live practical के बारे में आपको बता चुके हैं, next आपको एक point बता दो, और थोड़े programs के अंदर हम जो है typographic errors भी रखे हैं, क्यों मतलब आपको errors के हवाले से भी थोड़ी बहुत जानकारी देने के लिए, आप इसके अंदर typographic errors, typographic errors का मतलब है, आप जो है, अगर spelling mistake कुछ type कर दे, semi-colon miss कर दे, comma miss कर दे, या फिर bracket close करना miss कर देते हैं, तो उसको हम कहते हैं typographic errors, तो इस तरह की errors के बारे में हम जो है, हमारे course session के अंदर, थोड़े बहुत programs के अंदर, आपको ये इस तरह से मिल जाएगा, that is what, it's a typographic errors, ठीक है, और इसके बाद जो हम discuss करने वाले हैं, that is what, it's an input statements, next one, जो है output statements, अब ये input output क्या होता है, जैसा के अगर आप computer से interact करना चाहते ही, तो compulsory आपको जो है input statements, to the help of input function के तुरू, आप जो है computer से interact हो सकते ही, तो input statements आपको कितने तरह के हैं, जैसा के command line है, dynamic input है, तो इस तरह से हमारे पास जो different types of inputs हैं, अगर आप output statements के बारे में बात करते हैं, जैसा के print function है, या फिर print with replacement operator है, तो इस तरह से हमारे पास जो है, यह complete scenarios हम इसके अंदर भी आपको बता चुके हैं, तो I hope that आपको एक points समझ में आ रहे होंगे, तो इसके बाद जो हमारा course session हम जारी रखेंगे, that is nothing but it's a control structure, जी हाँ, इसको हम flow controls भी कह सकते हीं, जैसा के अब जो है, हमारे पास different types of control structures है, एक जो है decision statements, या फिर इसको हम कहते ही conditional statements, next one जो है, it's a looping statements, या फिर इसको हम कहते ही iterative statements, और इसके बाद जो है transfer statements, इनके बारे में हम बहुत सारी scenarios ले जो कहीं, ठीक है, so that is nothing but आपको यह हर एक programming language के अंदर आपको यह कामन से मिल जाएगा, that is nothing but it's the control structures, और उसके बाद जो है, these are the very very important topics, those are strings and numbers, जी हाँ, अगर आपका कोई भी software ले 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 जे, तो उन software के अंदर आप जो है interact होने के लिए, या तो strings से interact हो सकते ही, यानि कि string का मतलब है alphabets, और numbers, numbers के तुरू interact हो सकते हैं, ठीक है, यानि यह दो जो topic है, बहुत बहुत important है, जैसा कि string होते हैं, कितने तरह हैं कहीं, और इसके अंदर कौन से कौन से types हैं string के, और कौन से operators आप इस्तिमाल कर सकते हैं, और string के कितने functions हैं, जिनके तुरू आप अपने string को perform कर सकते हैं, ठीक है, that is what string handling functions भी आपके है सकते हैं, तो यह complete जो topic है, अगेर हम हमारी सिल्बस के अंदर include कर चुके हैं, और इसके बाद जो है numbers के तरफ आते हैं, तो here we have the different types of mathematical functions, और इसी तरह से random functions है, और इसी तरह से technometric functions है, तो I hope that आपको एक point समझ माया होगा, और इसके बाद जो है, हमारे पास एक concept है, that is what it's a functions, अगर आप object oriented programming का इस्तेमाल करेंगे, तो इसको हम कहते ही, इसे method, तो फिलवक्त के लिए हमारा जो core Python programming है, या फिर functional Python programming है, इसलिए हम इसे functions का नाम से जाना जाता है, तो यह function होता क्या है, और इसके arguments क्या ही, और जो है इसके अब बाद हम variables कितने तरह के ही, और इसके साथ-सार recursive functions क्या होते ही, lambda functions क्या होते हैं, और nested functions क्या होते ही, इनके बार में में आपको complete discussion हम, हमारी class में, यहनि हमारे classes के अंदर include कर चुके ही, ठीक है, और इसके बाद जो है, जैसा के हमारे पास, it's a modules, modules का मतलब है library function, जैसा के अगर आप C के, C पर थोड़ी बहुत knowledge भी अगर है, आपको जिसे हम कहते ही, prototype या फिर header files कहते ही, इसी तरह से python programming के अंदर, इसको हम कहते ही modules, और इसके बाद जो है packages है, यह packages होते हैं क्या ही, which is nothing but a physical directory हम इसको कहा सकते ही, तो यह packages के बारे में भी हम जो है, इन-depth से आपको समझा चुके ही, और यह जो list, set, tuple, or dictionary, जी हाँ, list, set, tuple, or dictionary, यह इनको जो है हम collections के नाम से जाना जाता है, या फिर इससे data structures, इसको हम कहते हैं, data structures भी कहते ही, अब यह list के functions क्या ही, list के operators क्या ही, आप यह list के scenarios क्या ही, और इसी तरह से set, tuple, dictionary के बारे में हम, आपको in-depth से समझा चुके ही, अगर आप यह completely देखना चाहते ही, तो you just go here www.edusa.com, यह edusa.com के अंदर हम जो है, आपको हमारा जो core python programming आपको मिल जाएगा, अगर आप चाहते ही, तो आप उसे purchase कर सकते ही, और subject को enjoy कर सकते हैं, तो आपको थोड़े points और भी बता तो, हमारा जो core session रहा है, हमारा जो core session 25 hours का video session है, या फिर 25 plus hours का video session है, और इसी तरह से आपको किसी भी तरह का coding knowledge नहीं भी है, तो भी चलता है, तो अगर आप computer background नहीं हो, तो भी आप software engineer बन सकते हो, तो मैं आपको point clear कर दो, और इसी तरह से हमारा जो complete core session है, वो आपको Hindi language में मिलेगा, और better understanding के लिए आपको हम 2 से 3 मरतबा explain करें ही, और इसके साथ साथ हम completely theory और practicals के पर ध्यान दिये ही, तो this is nothing but हमारे जो है बहुत सारे features है, तो हम जो है हमारे core session मिलते हैं, तब तक के लिए मिजाद दिजे, thanks for watching us, we'll meet in the next class.